नमस्कार साथियों, मैं अनीश कुमार शुक्ल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप लोगों का AGRI.THINKERS के लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों बीएससी agriculture और बीएससी agriculture ऑनर्स में फंडामेंटल्स ऑफ Horticulture यानी उद्यान विज्ञान के मूल तत्व, उसमें जो है काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपकी एग्जाम की दृष्टि से। तो फंडामेंटल्स ऑफ Horticulture का एक चौथा टॉपिक जो है प्लांट प्रोपेगेशन, जिसको पादप प्रवर्धन बोलते हैं, उसके मेथड्स एंड propagating structures यानी पादप प्रवर्धन विधियां तथा प्रवर्धन की जो, अ, संरचनाएं होती हैं उसके बारे में स्टडी करेंगे। देखिए इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपको मजा आएगा पढ़ने में, काफ़ी, अ, इंपॉर्टेंट भी आपकी एग्जाम की दृष्टि से। देखिए प्रोपेगेशन क्या होता है, पौधों की संख्या बढ़ाना, मतलब जो पौधे हैं उनको किसी भी प्रकार से आप उनकी जो संख्या उसमें नंबर में बढ़ाते हैं उनको, उसी को बोलते हैं प्लांट प्रोपेगेशन, ठीक है, प्रोपेगेशन। और ये प्रवर्धन की पहले की यानी, अ, होती है, ठीक है। मेथड्स इसके तीन प्रकार के होते हैं। पहला बाई सीड यानी बीज द्वारा प्रवर्धन, इसी को लैंगिक प्रवर्धन या सेक्सुअल प्रोपेगेशन बोलते हैं। इसका मेन एग्जाम्पल है पपीता और दूसरा है फालसा, ठीक है। जैसे आपको पता होगा कि पपीता में बाई सीड यानी बीज के द्वारा प्रवर्धन करते हैं, ट्वेल्थ agriculture में है पपीता, agronomy में, ठीक है। यहाँ पर देखिए फिर आप लोग, अ, कायिक प्रवर्धन, इसी को अलैंगिक प्रवर्धन बोलते हैं, इसी को सोमैटिक प्रोपेगेशन या असेक्सुअल प्रोपेगेशन। इसमें कमल, गुलाब वगैरह आते हैं। और तीसरा जो अभी मोस्ट बहुत चर्चा में है वो है ऊतक संवर्धन, इसको टीचू, टिश्यू कल्चर बोलते हैं, इसी को माइक्रो प्रोपेगेशन यानी सूक्ष्म प्रवर्धन बोलते हैं, ठीक है, टिश्यू कल्चर बोलते हैं। इसके फादर जी हैबरलैंड हो जाएंगे। और देखिए सीड द्वारा क्या होता है, तो ये पौधे बीजू होते हैं और इसका लाभ यह है कि कम खर्च में तैयार हो जाता है, अधिक सहनशील होता है, सरल विधि से मतलब विधि इसकी सरल है लगाने की, पौधा दीर्घायु होता है, बहुभ्रूणता यानी पॉली एम्ब्रियोनी मेनली जो है वो नींबू में पाई जाती है। देखिए पॉली एम्ब्रियोनी ये आपको समझने की जरूरत नहीं है, इसका मतलब ये तो है पॉली प्लस एम्ब्रियो, पॉली मतलब ज्यादा, एम्ब्रियो मतलब एम्ब्रियोनी, एक ही भ्रूण से ज्यादा वो एम्ब्रियो निकलने लग, मतलब ज्यादा एम्ब्रियो निकलने लगते हैं, ठीक है। हानि क्या होती है, तो मातृ वृक्ष के समान गुण नहीं पाए जाते और अधिक समय के बाद फलन होता है, ठीक है, यानी इसमें जो अनफ्रूटफुलनेस की अवस्था होती है वो ज्यादा होती है। इसी में आपकी Horticulture में ये अनफ्रूटफुलनेस हमको देखेंगे अफलन होता है। कायिक या लैंगिक प्रवर्धन जिसको वानस्पतिक प्रवर्धन बोलते हैं, यानी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, ये आपको ध्यान में रखना है। ये जड़ देखिए, इसका मतलब ये है कि पौधे के जड़ तना पत्ती किसी भी भाग से करते हैं उसको हम ये बोलते हैं, ठीक है। इसमें आपका ये होता है कि मातृ पौधे के समान गुण मिल जाते हैं, शीघ्र फलन होता है, बीज रहित पौधों का प्रवर्धन किया जा सकता है और निम्नलिखित श्रेणी के पौधों को उच्च श्रेणी में प्रवर्धित कर सकते हैं। हानि क्या होती है, तो बीजू पौधे की तुलना में इसकी आयु जो है वो कम होती है, कम मजबूत होते हैं और सहनशीलता संवेदनशीलता कम पाई जाती है। ऊतक संवर्धन या टिश्यू कल्चर देखिए तो इसमें बीज या शारीरिक भागों की जरूरत नहीं होती, ठीक है। ये जी हैबरलैंड के द्वारा विकसित किया गया। और वानस्पतिक प्रवर्धन के प्रकार देख लीजिए, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन जो है चूंकि वही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो इसमें कम, कलम द्वारा होता है, ठीक है, जिसको कटिंग बोलते हैं। तो ये mainly root cutting, stem cutting और लीफ कटिंग होता है, यानी जड़ कलम, तना कलम और पत्ती कलम। जड़ कलम यानी रूट कटिंग क्या होता है, तो इससे सेम, आड़ू, लीची, अमरूद में खाया जाता है।
इसमें 0.5 से 1 सेंटीमीटर मोटी रखते हैं रूट को और साढ़े बारह सेंटीमीटर लंबी रखते हैं, ठीक है। तना कलम यानी स्टेम कटिंग, तो जिनकी पत्तियां जो है, जो पत्तियां मतलब हैं लीफ होते हैं उनसे करते हैं, ठीक है। इसमें मांसल गूदेदार पत्तियां होती हैं उनमें उपयोगी होता है। इसके एग्जाम्पल में ब्रायोफिलम और बोगेनविलिया आएगा। देखिए इंपॉर्टेंट जो है एग्जाम्पल है तो आप लोगों को ध्यान में रखना है। स्टेम कटिंग यानी तना कलम में देखिए इसमें कुछ प्रकार के स्टेम होता है। पहला हार्ड वुड, जिसको बोलते हैं कठोर तना, ठीक है, हार्ड स्टेम बोल सकते हैं, हार्ड वुड कटिंग। तो ये एक वर्ष पुराना होता है, 45 डिग्री सेल्सियस पर करते हैं। मध्यम तना जिसको मीडियम वुड बोल सकते हैं, तो इसमें 6 से 9 माह जो है पुराना तना यूज करते हैं। ये अन-, अंजा-, अंजीर, नींबू और अनार में यूज होता है। फिर मुलायम तना जिसको सॉफ्ट वुड बोलते हैं, तो ये 6 माह पुराना होता है और चमेली में यूज करते हैं। साकीय तना होता है, ये नई वृद्धि वाला होता है, और गुलदाउदी में, जिसको गुलदाउदी को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, <clears throat> गुलदाउदी को क्राइसेंथेमम बोलते हैं संभवतः, ठीक है, उसमें यूज करते हैं, ठीक है। फिर देखिए दाब कलम जिसको लेयरिंग बोलते हैं। देखिए लेयरिंग जो है साधारण नाम इसका गूटी दाब आपको पता होगा, ये सर्पाकार दाब भी बोलते हैं, इसी को माउंट या स्टूल दाब बोलते हैं, ठीक है। देखिए उपरोपण या ग्राफ्टिंग, इसमें आपका मेन जो है वीनियर ग्राफ्टिंग आता है जो आम में यूज होता है, आप लोगों को पता होगा आम में वीनियर ग्राफ्टिंग द्वारा प्रोपगेशन करते हैं। PROPAGATING STRUCTURES देखिए तो पहला है अंडरग्राउंड जिसको बोलते हैं भूमिगत, तो इसमें आपका आता है राइजोम ट्यूबर कॉर्म बल्ब, यानी देखिए राइजोम से हल्दी और अदरक में करते हैं, ट्यूबर से आलू शकरकंद में करते हैं, और कॉर्म से केसर अरबी में करते हैं, बल्ब से प्याज लहसुन में करते हैं। इलेवेंथ agriculture में Agricultural Botany, उसमें भी ये टॉपिक है जो मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर ला चुका हूँ। सब एरियल जिसको अर्धवायवीय बोलते हैं, तो देखिए उसमें मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम पर मैंने लाया था, modification of stem class eleventh agriculture botany में वो ऑलरेडी चैनल पर चुका है, लेकिन यहाँ पर है तो वो भी आपको पढ़ना है, ठीक है। तो सब एरियल में रनर आता है जिसको भूस्तारी बोलते हैं, दूब घास। देखिए बगल में हिंदी भी लिखे हुए आप उसको पढ़ लेंगे, क्योंकि इसमें हिंदी थोड़ी सी कठिन है इसलिए आप लोग इसमें इंग्लिश याद कर सकते हैं। सकर तो आप लोगों को पता होगा केला में मेनली पता होगा, केला में सोवार सकर से तलवार सकर द्वारा करते हैं, तो सकर में स्ट्रॉबेरी, केला और गुलदाउदी आएगा। स्टोलोन जिसको बोलते हैं ऊपरी भूस्तारी, तो इसमें केसर आएगा। और फिर है भूस्तारिका जिसको ऑफसेट बोलते हैं, इसमें जलकुंभी और समुद्री सोख आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका टॉपिक है प्रोपेगे PLANT PROPAGATION, ठीक है, मेथड्स एंड PROPAGATING STRUCTURES, वो यहाँ पर एकदम अच्छे तरीके से कंप्लीट होता है, ठीक है। अब चूंकि ये मेरा नोट्स है फर्स्ट सेमेस्टर का, तो पीडीएफ के लिए आप ज्वाइन करेंगे टेलीग्राम चैनल, और लिंक है डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, वहाँ आज ही मैं पीडीएफ अपलोड करूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके आप अपने नोट्स जो है वो बना सकते हैं। और whatsapp group को भी ज्वाइन करें, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, अपनी क्वेरीज हमसे पूछ के सॉल्व करा सकते हैं। इलेवन ट्वेल्थ agriculture PSC की क्लासेस चला रहे हैं, इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें, वीडियो को शेयर करें। Thanks for watching, take care.